नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे Liquid Fertilizer के बारे में बताने वाला हूँ जिसको आप घर पर आसानी से तैयार कर सकते हैं और इसको आप अपने गमलों में, अपने प्लांट, किसी भी प्लांट के अंदर दे सकते हैं। और इससे क्या होगा, इससे आपकी जो प्लांट की ग्रोथ है वो काफ़ी जल्दी तेज़ी से इंक्रीज होगी। और साथ में अगर आप इस Liquid Fertilizer का यूज करते हैं तो आपके प्लांट के अंदर कीड़े यानी कीट की बीमारियां कम ही लगती हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं और मैं आपको बता देता हूं कि कैसे आपको इस Liquid Fertilizer को अपने घर पे तैयार करना है। तो दोस्तों, इस Liquid Fertilizer को तैयार करने के लिए मैंने ली है ऑनियन की स्किन, जिसको ऑनियन पील्स भी बोलते हैं। तो ये आपके किचन में आपको आसानी से मिल जाएगी। जब आप प्याज के यूज करते हैं तो उसके छिलकों को आप ऐसे ही कूड़े में फेंक देते हैं, तो आप अपने प्याज के छिलके को इकट्ठा कर लीजिएगा और जब आपके पास चार पाँच दिन के छिलके इकट्ठे हो जाएं तो आप इससे अपना Liquid Fertilizer तैयार कर सकते हैं और ये Liquid Fertilizer आपका दो दिन में तैयार हो जाता है। तो देखिए दोस्तों, मैंने अपने कुछ छिलके जो मैंने इकट्ठा किए हुए हैं, ये काफ़ी मात्रा में है, कम से कम या मेरे पाँच सौ ग्राम या लगभग छह सौ ग्राम के आसपास मेरे छिलके हैं। तो आज मैं आपको लगभग पाँच से छः लीटर Liquid Fertilizer बना के दिखाने वाला हूँ। अगर आपको एक लीटर फर्टिलाइज़र बनाना है तो इसकी मात्रा जो आपको लेनी है छिलके की वो सौ ग्राम ही लेनी है। तो एक लीटर के लिए आपको सौ ग्राम लेनी है। ऐसे ही आप जितना लीटर अपना फर्टिलाइज़र बनाना चाहते हैं उस हिसाब से आप अपनी छिलके की मात्रा ले सकते हैं। तो अब मैं अपने सारे छिलकों को अपने पानी के अंदर अच्छे से डुबो देता हूँ और डुबोने के बाद इसको अच्छे से चला दूंगा ताकि जो छिलके हैं वो पानी के अंदर रहे। तो दोस्तों, अब बात आती है प्याज के छिलकों के अंदर ऐसा क्या होता है जो इस खाद के यूज से हमारा जो फर्टिलाइज़र यूज करते हैं हम Liquid Fertilizer, उससे हमारे पौधे की ग्रोथ काफ़ी अच्छी होती है और उससे पौधे के अंदर कीट भी नहीं लगता है। प्याज के छिलकों के अंदर calcium, magnesium, iron, phosphorus, potash, manganese, zinc आदि भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। अगर आप Liquid Fertilizer रेडी कर रहे हैं एक लीटर, तो उसमें जो विटामिन होते हैं उसमें विटामिन होते हैं B one, B two, B three, B five, B six और बी नाइन जैसे विटामिन होंगे। साथ में विटामिन सी की जो मात्रा होगी एक लीटर Liquid Fertilizer में होती है seven point six gram milligram होगी। साथ में मैग्नीशियम की मात्रा जो दस एम एल होगी, फास्फोरस की मात्रा तीस मिलीग्राम होगी, पोटास की मात्रा आपको एक सौ छियालीस ग्राम मिलीग्राम मिल जाएगी और जो जिंक की मात्रा है वो आपके जीरो पॉइंट सात मिलीग्राम तक होगी, जिससे भरपूर मात्रा में आपके विटामिन और आपके न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं हम इस Liquid Fertilizer के अंदर, जो पौधे की ग्रोथ के लिए काफ़ी अच्छी है। तो देखिए, मैंने अपने छिलके को अपने पानी के अंदर अच्छे से मिला दिया है। अब मैं अपने इस Liquid Fertilizer को दो दिन तक ऐसे एरिया में रखूँगा जहाँ पे डायरेक्ट सनलाइट नहीं आती होगी, यानी शेडेड एरिया में मुझको इसको रखना है और इसको मैं ऊपर से कवर कर दूंगा। इसको कवर आप ढक्कन से भी कर सकते हैं, तो मैं इसको पॉलीथीन से कवर करने वाला हूँ। तो इसको मैं पॉलीथीन से कवर करके दो दिन के लिए शेडेड एरिया में रख देता हूँ और दो दिन बाद आपसे मिलता हूँ।
तो देखिए दोस्तों, आज पूरे दो दिन हो चुके हैं मेरे Liquid Fertilizer को रखे हुए। तो सबसे पहले मैं अपने इस Liquid Fertilizer को अच्छे से चला लेता हूँ ताकि प्याज के छिलकों के अंदर प्रेजेंट न्यूट्रिएंट्स वाटर के अंदर अच्छे से मिल जाएं। और दोस्तों देखिए, इसका कलर भी रेडिश कलर में कन्वर्ट हो चुका है। अब ये Liquid Fertilizer बन के रेडी है। अब आपको इसका यूज करना है और यूज जब करना है पहले इसको चला लीजिएगा। चलाने के बाद इसको आपको छान लेना है। सिर्फ इसके Liquid को ही आपका यूज करना है, छिलकों को आपको दोबारा यूज कर सकते हैं आप। तो मैं अपने Liquid को अच्छे से छान लेता हूँ और छानने के बाद इसको इकट्ठा कर लेता हूँ। तो दोस्तों देखिए, मैं जल्दी से इसको छान लेता हूँ और छानने के बाद देखिए इसको अच्छे से मैंने छान लिया है। और छानने के बाद अब मैं इसको दो पार्ट में डिवाइड करने वाला हूँ। एक पार्ट तो मैं स्प्रे में रखने वाला हूँ और एक पार्ट मैं डायरेक्ट प्लांट को देने वाला हूँ। क्योंकि अगर आप इसका स्प्रे भी करेंगे तो स्प्रे करने से क्या होगा, जो आपके पौधे के ऊपर कीट लगते हैं उसकी प्रॉब्लम से आपको छुटकारा मिलेगा और आपके पौधे के अंदर कीट नहीं लगेंगे और आपका पौधा स्वस्थ रहेगा। तो इसके देखिए मैंने दो पार्ट में डिवाइड कर लिया है। एक मैंने स्प्रे की बोतल के अंदर डाल लिया है और एक मैंने सिंपल बोतल के अंदर इसको रख लिया है। और साथ में देखिए दोस्तों, जो बचा हुआ Liquid Fertilizer है, यानी मैंने अपना सारा नहीं लिया है, कुछ छोड़ दिया है, तो इसमें मैं अपना दोबारा से Liquid Fertilizer रेडी कर लेता हूँ। इसमें मैं क्या करूँगा, कुछ पानी मिला दूंगा और साथ में कुछ छिलके मिला दूंगा ताकि मेरा Liquid Fertilizer मैं इसको यूज करता रहूँ। तो अब मैं इसको दो दिन तक अपने शेडेड एरिया में रख देता हूँ ताकि मेरा Liquid Fertilizer रेडी हो जाए और मैं इसको अपने दूसरे प्लांटों में यूज कर सकूँ। तो दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको इस Liquid Fertilizer का यूज कैसे करना है। आप इसका यूज दो तरीके से कर सकते हैं। एक तो आप डायरेक्ट अपना प्लांट को यानी गमलों में अपना आप इस फर्टिलाइज़र का यूज कर सकते हैं या किसी भी पौधे की जड़ों में आपको इसको दे सकते हैं। और देना कितना है आपको उसकी मात्रा में देता हूँ। अगर आप गमले में यूज कर रहे हैं तो गमले में आप सिर्फ पानी जितना देते हैं, जैसे मिट्टी आपकी गीली हो जाए उतना ही आपको ये देना है, ज़्यादा मात्रा में इसको नहीं देना है, नहीं तो आपके पौधे की जड़ें गल जाएंगी। तो इसको कम मात्रा में ही आपको देना है, ज़्यादा मात्रा में नहीं देना है। अगर आपका पेड़ ज़मीन के अंदर लगा हुआ है तो आप कितना ही दे सकते हैं, इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। और साथ में जो मैंने दूसरा तरीका यानी स्प्रे का तरीका आपको बताया है, इसमें क्या करना है, आपको स्प्रे अपने पौधे के ऊपर कर देना है, यानी पेड़ पौधे को अच्छी तरह से नहला देना है। इसमें आप कितना भी बच-, बड़ा पौधा है आप उसको अच्छी तरह से नहला दीजिए। इससे होगा क्या, आपके पौधे में जो क्या होगा, कीट की जो बीमारी होगी वो ख़त्म हो जाएगी और इस पर जल्दी से कीट भी नहीं लगेंगे। तो आप पूरे पौधे के ऊपर अच्छे से स्प्रे भी कर दीजिए। अब आपको इस फर्टिलाइज़र का दो फ़ायदे मिलेंगे। एक तो ये आपके प्लांट की ग्रोथ को काफ़ी अच्छी तरीके से इंक्रीज करेगा, यानी जो आपके पौधे छोटे हैं उनमें जल्दी से इंक्रीजमेंट आएगी, आप देखेंगे जल्दी से आपका पौधा इंक्रीज हो जाएगा। और दूसरा आपको ये फ़ायदा मिलेगा कि आपके पौधे के अंदर कीट नहीं लगेंगे। और इस Liquid Fertilizer के यूज से आपके पौधे के अंदर फूल और फल काफ़ी ज़्यादा मात्रा में आपके पौधे के अंदर बनेंगे और काफ़ी ज़्यादा फ्रूट्स आपके प्लांट के अंदर लगेंगे। तो इस Liquid Fertilizer का यूज आपको करना कब कब है, इसका यूज वीक में आपको सिर्फ एक बार ही करना है। एक बार इसको आपको यूज करना है और एवरी वीक आप इसका यूज कर सकते हैं।
अब मैं आपको बता देता हूँ इस Liquid Fertilizer का यूज आपको किस प्लांट पे करना है। इस Liquid Fertilizer का यूज़ सिर्फ आप वेजिटेबल प्लांट्स, फ्रूट प्लांट्स पे ही कर सकते हैं, क्योंकि इसका फ़ायदा आपको सिर्फ वेजिटेबल प्लांट्स और फ्रूट प्लांट्स पे ही मिलेगा। अगर आप इसका यूज फ्लावर प्लांट पे यूज करना चाहते हैं तो इसका वहाँ पे कोई फ़ायदा नहीं है। वहाँ पे आप चाय से बनी, चाय की पत्ती से बनी हुई खाद का यूज करेंगे तो ही आपको काफ़ी ज़्यादा मात्रा में फल और फूल मिलेंगे। तो दोस्तों ये था Liquid Fertilizer, आप घर पे कैसे रेडी कर सकते हैं और इसका क्या यूज था, सब कुछ मैंने जानकारी इस वीडियो में दी है। तो दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं आप तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और वीडियो को शेयर करना ना भूलें।